दोस्तों, कोविड के नाते दुनिया भर की नौकरी, दुनिया भर के शहर के भी बिजनेस काफ़ी लोगों के बंद हो चुके हैं। ऐसे में गाँव की तरफ लोगों का बढ़ता रुझान है, तो इसमें ढेर सारी बातें भी आती हैं। तो आज हम बात करते हैं गाँव में बिजनेस डालने की। बेसिकली मैं बात कर रहा हूँ आज गाँव में फर्म बनाने की। आ, दोस्तों, हालांकि आप सभी देखते हैं कि गांव में जो भी मटेरियल सप्लाई होती है, जो भी आसपास के आपके कई गांव में साल के अच्छे पैसे भी आते हैं, उन पैसों से गांव का अच्छा विकास कार्य होता है। तो जाहिर सी बात है, वो विकास कार्य होगा का मतलब है कि कहीं न कहीं से वो पैसे किसी किसी वेंडर को जाते होंगे और वो वेंडर से कोई ना कोई माल खरीदा जाता होगा। जब वो माल खरीदा जाता होगा तो फिर उस माल के बदले उसी ग्राम पंचायत की सरकार पैसे जो भेजती है उसी को भुगतान किया जाता होगा और उसी के माध्यम से सारे काम होते होंगे। तो जाहिर सी बात है, जब एक गांव में इतना सारा फंड है तो आसपास के अगर एक न्याय पंचायत मतलब 8-10 गांव अगर मिल जाती हैं तो फिर कितना सारा फंड होगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये सारे फंड जो भी जाने हैं प्रधान और सचिव के हाथ में सीधे नहीं आते हैं, ये सब फर्म के खाते में जाते हैं। मतलब जिनसे माल सप्लाई लिया जाता है उनके खाते में सीधे एफटीओ बन के ट्रांसफ़र होता है और उनसे क्या होता है, माल सप्लाई होता है। ये सारी तमाम चीज़ें गवर्नमेंट इसलिए करती है कि बीच में पारदर्शिता बनती रहे, क्लेरिफाई होता रहे, किसी के हाथ में कैश न जाए, जिससे माल लें उसको ही पेमेंट जाए। ऐसे में बात होती है, अगर आप गांव लेवल पे अपने बिजनेस करते हैं या फिर करने के इच्छुक हैं तो उसके लिए क्या करें, आप भी इस तरह से बिजनेस फर्म बना करके अपनी एक तरह से इनकम पैदा कर सकते हैं। तो ये जान लेते हैं इसके लिए क्या-क्या प्रोसेस है, किस प्रोसेस के थ्रू आप अपने फर्म को बना सकते हैं। दोस्तों, बेसिकली हम बात करें तो फर्म बनाने के लिए चिट फंड ऑफिस से आपको वहां से क्या करना है, पार्टनरशिप की डीड बनानी पड़ती है। लेकिन ये उस तरह का फॉर्म नहीं होता जो कि आपकी ग्राम पंचायत की प्रोफाइल पर अप्रूव होता है और जिस पे ये भुगतान होता है ग्राम निधि के पैसों का। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बेसिकली आपको एक छोटा सा जीएसटी का पंजीयन करवाना होता है। जीएसटी के पंजीयन के जस्ट बाद आपको जीएसटी नंबर मिलती है और जिस नाम से आपका जीएसटी पंजीयन होगा ठीक उसी नाम से आपका करंट अकाउंट ओपन होगा और आपका फर्म रेडी हो गया। फिर आप अपने अकाउंट को अपने E gram Swaraj के पोर्टल पे फीड करवा सकते हैं, अपने सचिव प्रधान से कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी माल होगा सप्लाई कर सकते हैं। अब बात करें माल कौन सा सप्लाई करना है, तो फिर आप अपने हिसाब से देख लें कि आप कितना इन्वेस्टमेंट कर पा रहे हैं और किस तरह के गांव में माल सप्लाई कर सक रहे हैं। अब ये बातें आपको खुद अपने गांव से समझना है कि आपके स्थानीय आसपास गांव में किस तरह के काम हो रहे हैं। चाहे आप बिल्डिंग मटेरियल्स की बात करें, इस तरह के कोई भी मटेरियल आप देख सकते हैं कि आपके स्थानीय गाँव के आसपास में किस तरह के विकास के कार्य ज़्यादा होते हैं और किस तरह की सप्लाई ज़्यादा होती है या कौन सा माल ज़्यादा बिकता है। उससे रिगार्डिंग आप अपने जीएसटी को पंजीयन कराइए और उसके साथ अपना करंट अकाउंट खोलिए, अपने प्रधान सचिव से संपर्क करिए और अपने E gram Swaraj पोर्टल पे अपनी फर्म रजिस्टर करवाइए, जिससे आपका खाता पीएफओएस पे रजिस्टर हो जाएगा। और उसके अलावा फिर आप जो है गांव में माल सप्लाई करके और आसपास के कई गांव में माल सप्लाई करके भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। ये आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगा। वैसे में जो भी हुआ काम करना चाहते हैं तो अपनी फर्म रजिस्ट्रेशन करवा लें और जो भी पहले से काम कर रहे हैं आप अपने आसपास के गाँव में इस तरह से संपर्क बना करके अपने माल को गाँव में सप्लाई कर सकते हैं और अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं। तो I hope video आपको अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद, बाय दोस्तों।